सत्य नाम शिरी वाहे गुरू सहिब जीयो परम सनमान्यो गुरूरू गुरू खाल्सा सा संगजी वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फत्य प्यारी सा संगजी आज आपापाई गुर्दास जी द्वारा रचित 26 पौडिदी व्याख्या सर्वन करांगे जिस विच उनाने पेखान अवर्नन किता है सो आव बड़े प्रेम नाळ इस पौडिदी व्याख्या सर्वन करिए जती सती चिर जीवने सादक सिद नात गुर्चे ले देवी देव रिखी सुरा पैरो खेतर पाल बहु मेले पाई गुर्दास जी फुर्मा रहे हान के आपणियां इंद्रियां ते काबू रखन वाले जती सती संतोखी लंबा समा जियोन वाले साधना करन वाले अवे असी सिद पाव के रिदियां सिदियां वाले जिना वेच नौ नात होंदे हन गोर्खनात मचंदरनात चरपटनात मंगलनात कुगूनात गोपीनात प्राणनात सूरतनात ते चंबानात देवियां स्वर्ख पुरीदे देवते वड़े वड़े रिशी ड्राउनी शकल वड़े बीर ते एक खेतर पाल जेडा खेतां दी रख्या करन वाला एक देवता होंदा है जिस दे नाम दा दीवा जगोंदे हन इस तरह एना देवी देवतां दी गिनती अन गिनत है लोग प्रमात्मान पोल के एना दी पूजा कर दे हन गाण गंदर्ब अपसरा किनर जक चलत बहो खेले राकस दानो दयात लख अंदर दूजा पाऊ दोहेले नंदी प्रिंगी टोनना सोनना शिवजी दे सेवक गंदर्ब जिड देव पुरी विच गयन करन वाले हन अपसरामा जि किनर जिस दा ताड मनोखदा ते मूँ कोड़े दा हुंदा है पाव हाथ पैर ताड पुर्खदा हुंदा है ते मूँ उस दा कोड़े दा हुंदा है एह सारे जदो कुबेर्दी सवा लग दी है तां गंदर्ब गायन कर दे हन ते किनर नाच दे हन एस तरा स्वर्ग लोग विच निर्दकारी करदे हान। प्रमात्मातों बोलके दुखी हो रहे हन। जीवन वलों मर चुके हन। रिठे हिंदू तुर्क सब पीर पैकंबर, कौम कतेले, अंधी अंधे, खूहे ठेले। होन पाई गुर्दास जी अगे दो वडे तरमा दे लोकांदा जिकर कर दे हन। के हिंदू तरम विचों, पंडत विद्वान ते एना दी सिख्या लेन वाले हिंदू तरम दे तारनी। जिनेव पैनन वाले, ते इसलाम दे तारनी। मुसलिम तरम दे सारे पीर, पैकंबर, जेडे अंबरों पैगाम लेओन वाले हन। एना दे रैबर हन। किन्ने ही यहे वखरे वखरे टोलियां विच वंडे होय हन। जीना ने केस कतल करना ही अपना तरम समझया है, जे विचार के दिखया जावे, ता एना दे अग्यानी आगवाने, एना नू नरका दे विच्त केल्या होया है, वो आप भी अपना जीवन गवा रहे हन, ते चेलें दा भी गवा रहे हन। जेस तरह के कबीर साहब दा फुर्मान है, कबीर माए मूंडो, तेह गुरू की जाते परम ना जाए, आप डुबे चोह बेद में, चेले दिये बहाई। सो इस ते एक बहुत प्यारी साखियों दी है, पाई गुर्दाश जी ने अलोकिक परमाना विच्चों एथे एक वर्ते होई वर्तारेनू द्रिश्टांत वजों वर्त्या है, एक नेतरहिंड पुर्ष आपने परवार विच बैठा कैन लगा, कि मैं बाहर को मुके ओना है, बाहर लेके जानवड़ा कोई है, बाहर लेके जानवड़ा कोई है ही नहीं सी, इसने कहा कि मैं आप ही सोटी दे सहारे फिर तुर के वापस आ जा मांगा। बीबियाने चूरी बंद ती, ते चूरी लेके ए पुर्ष जंगल वेच चला गया, जंगल वेच जाके अपना रस्ता पोल गया, ते रस्ता पोल के कारनों ओन दी जगा बस्ती तो दूर चला गया, जाद इसनों निश्चा हो गया, कि मैं किसे दे सहारे तो बिणा अपने क करनी पूंच सकदा ता इसने सहारे लई पुकार किती कि कोई जंगल विच मेरे ते तर्स करके मेरी बां फढ़के मैंनू मेरे कार पुँचाद हुए। अगों उत्तर वेचे कवाज आई जो किसे पुर्षदी सी जिसने दावा किता के मैं तेनू तेरे कार सही स्लामत पुचा देंगा पर ये वादू दी सिर्दर्दी करंदा मैंनू की फ्यादा होएगा ता उस अन्य पुर्ख ने कहा के तू कैसा इनसान है तेनू मेरी नेतर हींटता ते तरस नहीं होदा तू मेरे कोड़ों फैदा लेना चोंदा है पर प्रावा मेरे कोड़ पैसा तो कोई नहीं है पर मेरे कोड़ चूरी जरूर है जो इस बदले तेनू खान वास्ते दे सकदा ह ता उस पाई ने केहा के मैंनू पोख लगी हुई है खान लगी थोड़ी चूरी दे दे ता इसने की किता उसनो सारी चूरी दे दती ते नाल केहा के पोखता मैंनू भी लगी हुई है अपां दो में अदो दी खालें दे हां ता उसने चूठ बोलके केहा के मैं एक मसाफिर हाँ मेरा कर दूर है इसलिए मैं सारी चूरी खाके तेन्नों तेरे कर पहुचा दियाँगा तू एथो चलके अपना खाना खाल मी अन्य पुर्ष ने विश्वाच कार लेया चूरी खान वाले नू अपनी बांफडा जती ते जांदयां जांदयां रास्ते वेच ऐसा पाणा वरत्या कि एकदम खूवेच डेख पए फिर होया की चूरी खूणवाले पाई ने गुसे वेचा के उसनों उच्ची उच्ची पुकार के केहा ये निर्दई लालची पुर्ष तेरा केते पलाना होवे तू एक अन्य पुर्ष दी चूरी खाके खूवेच सुड़ दिता है ओ खूव देर दा खड़ा होण करके उस वेच रेता चड़या होया सी जिस करके एह मरंतों बाच गया जदो इसने उच्ची वाज नाल भुरा पला केहा ता ओसे खूव विच्चों बिलकुल लेडे तो चूरी खान वाले ने अन्य दी बाँ फांड वाले पुर्ष ने कहा के गाड़ा ना कड़ मैं भी तेरे नाल ही डिगया पया हाँ फिर इसने हरान होके पुछया के ए के में हो गया ता उसने कहा के असल गलता ए है के मैं भी अन्या ही हा फिर उसने कहा के तू मेरी बाँ क्यों फड़ी तुम सच क्यों नहीं बोलया मेरे लाल फ्रेब क्यों कीता तैं चूरी खान वाले ने कहा के ए सब कुछ मैं चूरी खान दे लालजवेज कीता है एथे पाई गुर्दाश जी ने अन्य पुर्ष द्वारा अन्य नू खूवच सुटन दा परमाण देता है पाई गुर्दाश जी ने अपनियां तुकां वे चाई होई जिकर्दा सिटा एक अड्या है के अग्यानी गुरू अग्यानी चेल्यां दी शर्दा रूपां फालन दे हन पदार्था रूप चूरी खाके संसार दे अने खूवच सोड़ दे हन वे राग विबेग दे नितर ना होण करके शब्दादे पखंड जाल विच फसाके नरकादे खूवच तक रहे हन अपनी पूजा मन ता करोदे हन चेल्यां समेत डोब रहे हन प्रमातमादी पाउपक्तितों सक्णे हो रहे हन जिस्तरा के गुर्बाणी दा फूर्मान है गुरू जिना का अंधला सिख भी अंधे करम करेन वे पाणे चलन आपने नित चूठो चूठ बोलेन सोशा संगजी जड़े नकली गुरुआं दे पिछे तुर्दे हन ओ आपता ग्यान हीन होंदे हन ओना दे गुरु भी ज्यान हीन होंदे हन ओ लालच दे वस होके ओना नू अपना चेला बनालन दे हन पर ओना दे मुक्ती नी कर सकदे सो एसे लई सचे गुरु ताने शिरुगुरु ग्रण साहब जी अगे ही सानू नतमस्त खोना चाईदा है जेड़े के संसार समुद्धतों सानू पार लंगा सकदे हन हों यहां पुला चुका दी क्यमा बक्षणी जी दासनु आग्या देओ वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फते